shivpuri जिले की पोहरी तहसील क्षेत्र के गांव मालबर्वे में एक किसान के खेत में लगे बोरवेल का वीडियो पिछले तीन दिनों से लगातार सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इस वीडियो में आप देखेंगे कि एक खेत में लगा बोरवेल लगातार पानी दिए जा रहे हैं। आमतौर पर बोरवेल से पानी निकलने के लिए उसे बिजली या डीजल इंजन से चलाना पड़ता है, लेकिन ये बोरवेल बिना चलाए नॉन स्टॉप पानी दे रहा है। वहीं इस संबंध में पी एच ई विभाग के इंजीनियर एल एन कोहली ने इसे सामान्य प्रक्रिया बताया। उन्होंने बताया कि भारी बारिश के चलते भूमिगत जलस्तर में तेजी से सुधार हुआ है। जलस्तर बढ़ने से पानी का दबाव जमीन के ऊपर की तरफ उठता है। इसे ऑटोर्जिन बोर कहा जाता है, आर्टिजन बोर कहा जाता है। इस वजह से हैंडपंप एवं बोर से पानी स्वतः निकलने की घटनाएं भी सामने आ रही हैं। हालांकि लोग इसे चमत्कार मान रहे हैं, लेकिन पी एच ई विभाग का कहना है कि यह एक सामान्य प्रक्रिया है। इसे आर्टिजन बोर कहा जाता है। उदाहरण के तौर पर बारिश के चलते जमीन के अंदर किसी एक जगह पर ढेर सारा पानी जमा हो जाता है और लगातार पानी जमा होने के कारण अंदर ही अंदर दबाव बढ़ने लगता है। जब पानी का दबाव काफी ज्यादा हो जाता है तो वह ऊपर सी की तरफ उठने की कोशिश करता है। ऐसे में दबाव क्षेत्र के आसपास यदि कोई बोर या ट्यूबवेल होता है तो पानी उसके अंदर से बाहर निकल आता है। सामान्य शब्दों में कहा जाए तो एक ट्यूब के अंदर यदि हवा भर दी जाए और उसमें एक छेद किया जाए तो रास्ता मिलने पर अंदर ही हवा तेजी से छेद से होकर बाहर निकल जाती है। ठीक यही प्रक्रिया पानी के साथ होती है। दबाव बढ़ने पर रास्ता मिलता है तो पानी स्वतः बाहर निकल आता है।
पे तीन चार दिन से लगातार बोरवेल से पानी निकल रहा है। ये सर ये क्या मामला है?
अधिक बारिश के कारण ज़मीन का जल स्तर ज़्यादा बढ़ चुका है। इस कारण पानी का दबाव जो ज़मीन के अंदर पड़ता है तो ऑटोमेटिक पानी ज़मीन के ऊपर फेंकता है। इसके कारण ये एक सामान्य प्रक्रिया है, जलस्तर अधिक होने के कारण बाहर पानी फेंक रहा है। ऐसे बोरों को आर्टिजन बोर कहा जाता है।